अब हमारा टॉपिक है साइंड एडिशन और सब्स्ट्रेक्शन साइंड नंबर्स को हमें एड और सब्स्ट्रेक्शन करना है Let the magnitude of two numbers be A and B Magnitude मतलब चोन की वैल्यू जैसे 6 है तो 6 is magnitude and अगर माइनस 6 हो तक माइनस 6 is sign So let the magnitude of two numbers be A and B When sign numbers are added or subtracted 4 different conditions to be considered for each addition and subtraction depending on the sign of the numbers So जब भी किनी two numbers को add या subtract किया जाता है 4 different conditions जो है वो Consider की जाती है किस पे depend करती है वो sign of the numbers So अगर addition ले रहे हो आप तो addition की 4 conditions हो जाएंगी और अगर आप subtraction कर रहे हो तो subtraction की भी 4 conditions हो जाएंगी So depending on the sign of the number 4 addition में conditions बनती है 4 subtraction में conditions बनेंगी तो ये 4 addition के लिए हैं और 4 subtraction के लिए है तो अगर दोनो numbers हम यहाँ पर एक table बनाएंगी जिसमें serial number है Operation है Add magnitude Substract magnitude तो अगर हमने कहा है कि A और B जिन numbers को add करना है दोनो positive है तो उस case में क्या हो जाएगा Add हो जाएगा Substraction apply हो क्या क्या? नहीं होगा अब एक positive है A फिर B को हमने negative ले लिया minus sign का तो उस case में इसका मतलब क्या होगा? कि A और B में subtraction होना है यानि हम यहाँ पर entry करेंगे लेकिन जो sign होगी वो किस पर depend करेंगी? अगर A की value greater than B है तो sign हमारी positive होगी तो हम plus sign इस when A is greater than B तो A minus B होगा और sign जो होगी वो plus होजाएगी लेकिन अगर suppose B is greater than A है या A is less than B है तो इसमें क्या होजाएगा? B minus A find out होगा और sign किसकी आजाएगी? B की? जाएगा negative और subtraction कैसे होगा? आप इसको कैसे लिखोगे? अगर subtract हो रहा है तो आप इसको लिखोगे यहाँ पर A minus B और sign हमें negative चाहिए तो इसमें से minus common ले लो तो minus common ले लो तो B आगया जाएगा minus A होजाएगा आप इसको open करोगे तो यह क्या होजाएगा? minus B plus A तो A minus B को हम कैसे लिख सकते हैं? B minus A क्योंकि हमें sign क्या रखनी पड़ेगी? negative क्योंकि B greater than है और अगर दोनों के value equal है A और B equal है तो उस case में क्या हैगा 0 अगर 0 आया तो क्या 0 जो होता है वो plus और minus होता है? क्या वो तो सिर्फ plus होता है? तो उस plus और minus 0 minus 0 को हटाने के लिए when two equal numbers are subtracted the result should be plus 0 not minus 0 तो इसलिए ये वाला column रखाया है कि अगर दोनों same way जैसे 2, 2 होगे दोनी वाल तो 2 minus 2 क्या होता है? 0 तो plus 0 होता है ना कि minus 0 तो हम यहाँ पर plus sign यूज़ करेंगे तो यहाँ पर plus sign यूज़ करेंगे तो यहाँ प्लस A फिर plus B minus B अब हम next क्या देखेंगे अब next हम क्या देख रहे है minus A वाले combination तो A minus A plus B है तो उस case में भी subtraction ही होगा addition तो होगा ही नहीं subtraction होगा तो वही case अगर A is greater than B है तो sign किसकी आएगी? A की आएगी और A minus B हो जाएगा अगर B greater than A है तो sign क्या आएगी? positive और क्या हो जाएगा? me minus A और अगर दोनों equal होए तो A minus B होगा और plus sign लगाएगे अब minus A है plus B वाला combination देख लिया तो minus B दोनों negative है A, B और B भी तो ये दोनों क्या हो जाएगे? plus हो जाएगे अगर दोनों की sign minus है तो ये हो जाएगा minus A minus B minus common ले लो तो ये हो जाएगा A plus B तो इसको हम ऐसा लिख सकते है तो इसका मतलब है addition होगा तो यहाँ पर हमने क्या देखा? जब A और B की sign same थी तो addition हो रहा है लेकिन यहाँ पर plus sign में answer आएगा और यहाँ पर answer क्या आना चाहिए? negative आना चाहिए next अब हम subtraction की combination ले लेते यहाँ भी A और B की sign same ले लेते और minus करना है तो subtraction ही होगा ठीक है? subtraction होगा यहाँ पर और अगर A greater than B है तो plus sign आएगा अगर B greater than A है तो minus sign आएगा minus B minus A करेंगे और अगर दोनों की same हुई value तो हम लिखेंगे plus A minus B क्योंकि plus 0 होता है minus 0 नहीं होता है अगर एक plus है A plus है और minus B है तो यह minus minus plus हो जाएगा यानि हमें plus operation ही perform करना होगा और sign किस type का आएगा? positive आएगा क्योंकि यहाँ पर हम signed numbers की बात कर रहे है कि plus minus operations में है तो sign क्या आएगी result की वो भी हमें देनी पड़ेगी तो अगर यह minus है और यह plus B है तो plus minus minus हो जाएगा minus common ले लेंगे तो यह बचेगा A plus B तो हमें यहाँ पर भी addition करना होगा लेकिन sign क्या आएगी minus यहाँ पर दोनों minus है तो यह हो जाएगा minus A plus B अब इसमें हम देखेंगे कि कौनसी value greater है अगर A greater than B है तो negative sign आएगा तो minus हम common ले लेंगे तो A minus B calculate करेंगे अगर B greater than A है तो plus sign आएगा और हम B minus A करेंगे और अगर दोनों same है तो हम plus sign A minus B करेंगे क्योंकि हमें plus 0 होता है minus 0 नहीं होता है तो यह total 8 possibilities बनती हैं अगर आप किसी two sign numbers को add करते हो